जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे इंग्लैंड और SOUTH AFRICA के बीच में होने वाले आईपीएल के अगले मैच की। अब आप कहेंगे हम आईपीएल कह रहे हैं। दोस्तों जिस तरीके से वर्ल्ड कप चल रहा है ना, मज़ा तो आईपीएल वाला ही आ रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है मैच देखने के लिए। अब आप कहेंगे चलो ये सब तो चलता रहेगा, हमें ये बताइए SOUTH AFRICA के कितने चांस है इस मैच में एक तरीके से हम अगर कहें सेमीफाइनल में जाने के लिए, है ना। उससे पहले आप कहेंगे कि हमारे पिछले जो इंडिया के मैच में आपने हेड टू हेड की टीम दी थी उसका भी प्रदर्शन दिखाइए, वो भी दिखा देते हैं। सबसे पहले आप विनिंग देख लीजिए, हारा हम कोई भी कॉन्टेस्ट नहीं हारे, हम सभी कॉन्टेस्ट जीते हैं। अब जो आपको हेड टू हेड की टीम दी गई थी, ये वाली टीम थ्री, आपको मैं टीम भी दिखा दूंगा, रुकिए ज़रा। ये देखिए, अगर आप चेक करेंगे टेलीग्राम पे आपको यही टीम दी गई थी। अब देखिए जड्डू बहुत कम लोगों के पास था, लेकिन Udcra के पास जड्डू था, है ना। सबने वरुण चक्रवर्ती को लिया हुआ था, लेकिन हमारी टीम में चक्रवर्ती था ही नहीं। सबने जड्डू की जगह चक्रवर्ती को ले लिया, लेकिन हमें पता था नया प्लेयर फॉर्म अभी है नहीं और लेफ्ट आर्म अलग ही मज़ा आएगा, और हमारा डिसीजन सही साबित हुआ। अब टीम थ्री सब में जीत के गई दोस्तों। ये टीम आपको, बाकी मैंने हेड टू हेड की टीम नहीं थी दोस्तों, ये दोनों grand league की टीम्स थी, आप ध्यान मत दीजिए। प्रदर्शन इनका भी बढ़िया गया, लेकिन रिस्की टीम तो रिस्की होती है ना, आपको हमने सेफ दी है, सेफ टीम बहुत तगड़ा करके गई, है ना। तो चलिए खैर ये सब चलता रहेगा। अब बात करते हैं अगले मैच की। अब इसकी मैंने एक बहुत तगड़ी पिच रिपोर्ट तैयार की हुई है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए SOUTH AFRICA और ऑस्ट्रेलिया के क्या चांस है सेमीफाइनल में जाने के लिए। ऑस्ट्रेलिया को दो बड़े फ़ायदे हैं आज के दिन के लिए, SOUTH AFRICA को वो दोनों फ़ायदे नहीं है, दोनों ही नहीं है। बात करूं मैं कौन से दो फ़ायदे दोस्तों, शेड्यूल में चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया का पहला फ़ायदा, ऑस्ट्रेलिया का मैच वेस्ट इंडीज़ के साथ है, जो कमज़ोर टीम है एज़ कंपेयर टू ऑस्ट्रेलिया। और SOUTH AFRICA का मैच इंग्लैंड के साथ है, जो इंग्लैंड स्ट्रॉन्ग टीम है, वेस्ट इंडीज़ से तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो, ठीक है। तो पहला ऑस्ट्रेलिया को ये फ़ायदा हो गया कि उसको जीतने के चांस ज़्यादा है because उसका मैच तगड़ी टीम के साथ नहीं है। ऑस्ट्रेलिया को दूसरा फ़ायदा क्या है, ऑस्ट्रेलिया का रन रेट SOUTH AFRICA से बहुत बेटर है। तो ऑस्ट्रेलिया को केवल और केवल मैच जीतना है। अगर वो मैच हार गई और SOUTH AFRICA जीत गई तो SOUTH AFRICA सेमीफाइनल में जाएगा, अदरवाइज SOUTH AFRICA के चांस बहुत कम है। जैसे आईपीएल में होता था ना, पचास सौ डेढ़ सौ रन से जीतना है, तो इनके लिए कुछ ऐसा फंडा बन जाएगा। और इंग्लैंड को तो हराना ही मुश्किल है, तो इतने बड़े मार्जिन से कहाँ से जीतेंगे ये, ठीक है। तो केवल और केवल जो चांस है SOUTH AFRICA जीत जाए, ऑस्ट्रेलिया हार जाए तो ये सेमीफाइनल में जाएगा, अदरवाइज ऑस्ट्रेलिया हार कर भी सेमीफाइनल में चला जाएगा। कैसे, मान लीजिए दोनों टीमें हार गई तो ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल में चला जाएगा, ठीक है। तो ये सिनेरियो बनेगा।
तो SOUTH AFRICA चाहेगा कि ऑस्ट्रेलिया हार जाए और हम जीत जाए, है ना, हम मतलब भारत जीत जाए। क्या बात है, दिल खुश हो गया सुन के। तो चलिए अब बात करते हैं शारजाह के ग्राउंड की। एज़ यूजुअल शारजाह का ग्राउंड कुछ खास बेटर नहीं है, लेकिन पिछला जो मैच यहाँ पे हुआ था थोड़ा सा हाई स्कोरिंग हुआ, लेकिन वो क्यों हुआ? सामने वाली टीम कमज़ोर थी, नमीबिया थी। अदरवाइज शारजाह तो छोटे स्कोर्स के लिए ही प्रेफरेबल है। अगर आप देखेंगे एक सौ तिरसठ फिर से मार गए, श्रीलंका कमज़ोर थी। अदरवाइज शारजाह के ग्राउंड पे लगभग इतना ही स्कोर देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। तो अब बात करते हैं थोड़ा सा डिटेल में, मज़ा आ रहा है दोस्तों। अब बारी है Udcra की मेहनत की जो हम करते हैं, लेकिन उससे पहले आप कहेंगे कि सर अपने टेलीग्राम का लिंक बताइए, तो मैं कहूँगा वो भी, वो भी बताएंगे आपको, लाइक तो कर दीजिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे टाइटल पे क्लिक कीजिए, ये रहा डिस्क्रिप्शन है हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, यहाँ से जाके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ पाएंगे। और जिस ऐप पे मैं खेलता हूँ यानी कि Batball11, ये रहा दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी कम रेट में आपको हेड टू हेड भी मिलते हैं और आधे रेट में आपको जीएल भी मिलती है। ये ज़रूर आप खेलिए, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं तो यहीं पे खेलता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जीएल आपको आधे रेट में दी गई है, जो बहुत ही कम रेट है दोस्तों। सारी टीमों में आपको इतनी सस्ती मिलेगी, फ़ायदा उठाइए। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं फिर थोड़ी सी मेहनत लगाने शारजाह की पिच रिपोर्ट देखने। रात का मैच है तो कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। तो ये देखिए दोस्तों शारजाह की पिच, टॉस जो विनर होगा वो बॉलिंग चाहेगा, डेथ बॉलर्स आपको लेने हैं, थर्ड नंबर का प्लेयर इंपॉर्टेंट है, इनफॉर्म प्लेयर्स आपको लेने हैं, प्राइम स्पिनर आपको चाहिए फर्स्ट इनिंग्स में। सेकंड इनिंग्स में वन डाउन का प्लेयर इंपॉर्टेंट है यानी थर्ड नंबर, बॉलर्स इंपॉर्टेंट है पूरे मैच में। तो ये हमें बताया गया है शारजाह का। तो एक आधा मैच एक बार देखने चले कितनी विकेट गिर रही है। थोड़ी मेहनत तो करें दोस्तों, आपको पता है Udcra का मतलब ही मेहनत है। सात और चार ग्यारह विकेट, लेकिन यहाँ पे टीम कमज़ोर थी तो कोलैप्स कर गई, ठीक है। उसके पहले शारजाह दस और चार चौदह विकेट, यहाँ पर भी टीम कोलैप्स कर गई दोस्तों। उसके पहले टॉस विनर बैटिंग भी ले सकता है फिर तो। ये देखिए यहाँ पर सोलह विकेट, यहाँ पर बारह विकेट। तो विकेट्स शारजाह में खूब गिर रहे हैं, विकेट्स की आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। अब अगर बात की जाए टीम कैसे बनेगी, तो दोस्तों टॉस के लिहाज से टीम बनेगी, है ना।
टॉस कौन जीतेगा आपको कैसे पता है ना, हमें भी नहीं पता। तो दोनों तरीके से टीम बनाएंगे, है ना। तो चलिए दोस्तों टीम बनाने चलते हैं। मेहनत तो लगती है, बैट बॉल पे भी बनेगी, ड्रीम इलेवन पे भी बनेगी, दोनों ऐप्स पे टीम बनेगी। तो पहले मान के चलते हैं इंग्लैंड टॉस जीत गया, वो बैटिंग भी कर सकता है, वो बॉलिंग भी कर सकता है, क्योंकि वो तो आजमाना चाहेगा दोस्तों। पहले बैटिंग लेके अपने बॉलर्स को टेस्ट करना चाहेगा, जैसे पाकिस्तान ने किया था। उसे जीत हार से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो तो एंटर कर ही जाएगा। अब यहाँ पे इनफॉर्म प्लेयर कौन है इनके? बटलर, है ना। बॉलर्स ज़्यादा रखने हैं क्योंकि बॉलिंग विकेट है। तो इनफॉर्म बॉलर कौन है इनके? आदिल रशीद, क्रिस वॉक्स और कौन है दोस्तों? देखिए ज़रा एक बार ड्रीम इलेवन और अपना क्या नाम है इनका, क्रिकबज पे भी देखा जाएगा कौन से बॉलर इनके इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर मोइन अली को इम्पोर्टेंट दिखाया गया है। क्या किया था इन्होंने ऐसा? दो विकेट्स चटकाए थे इन्होंने। तो ये है प्लेयर दोस्तों मोइन अली। अगर हम क्रिकबज पे चेक करना चाहें तो इंग्लैंड की टीम दोस्तों मेहनत लगती है, मैं फिर बता रहा हूँ, मेहनत से मत घबराइए, मेहनत करना सीख लीजिए, तभी आप सक्सेसफुल हो पाएंगे। Right arm off break bowling करते हैं, यानी लेफ्टीज़ के लिए काफ़ी असरदार साबित हो सकते हैं ये। तो इनके पास, SOUTH AFRICA के पास लेफ्टी प्लेयर्स हैं डीकॉक, है ना। डीकॉक के बाद बाबूमा नहीं है, रीज़ा खेले थे पिछला मैच, ठीक ठाक रहा इनका, तीन मैच खेल रहे हैं। मिलर लेफ्टी है इनके पास और मार्करम राइटी है, प्रिटोरियस प्रिटोरियस राइटी है दोस्तों। तो दो प्लेयर इनके पास लेफ्टी है, रोल आ सकता है दोस्तों, मोइन अली का रोल आ सकता है। उसके बाद बॉलिंग में जॉर्डन, जॉर्डन तगड़ी बॉलिंग कर रहे हैं, फर्स्ट बॉलिंग में तो वैसे भी ये डेथ बॉलिंग में तगड़ा करते हैं। तो तीसरे प्लेयर आ गए क्रिस जॉर्डन, उसके बाद मोइन अली। ये चार प्लेयर हमारे पास एज ए बॉलर आ चुके हैं इनके। देखा जाए ज़रा इनके अलावा वोक्स क्या कर रहे हैं, प्रदर्शन तो वोक्स का भी ठीक ठाक आ रहा है दोस्तों। उसके बाद इनका पांचवा बॉलर लिविंगस्टोन है दोस्तों, पांचवा बॉलर इनका लिविंगस्टोन है। तो मेरा तो मन वैसे लिविंगस्टोन को भी लेने का कर रहा है, क्योंकि बॉलिंग ये भी तगड़ी कर रहे हैं। वैसे भी इस ग्राउंड पे तो रुक के आएगी विकेट पे दोस्तों। देखा जाए ज़रा पांचवा बॉलर इनका कौन है, पिछला मैच देखा जाए इंग्लैंड का।
टाइमल मिल्स तो बाहर हो गए हैं ना, तो इनकी रिप्लेसमेंट के तौर पे अभी देखा जाए ज़रा ये किसको खिला रहे हैं। वैसे लिविंगस्टोन बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं, जॉर्डन कर रहे हैं दोस्तों, मोइन अली बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं, लिविंगस्टोन चार ओवर पूरे कर रहे हैं अपने। इनकी रिप्लेसमेंट के तौर पे देखते हैं कौन सा प्लेयर उन्होंने बुलाया है। विली या फिर आदिल रशीद। विली अगर खेलते हैं तो विली मेरी टीम में आ जाएंगे दोस्तों, विली तगड़े बॉलर है, ठीक है, तो विली को तो मैं लूँगा अगर वो खेलते हैं तो, कोई ना कोई तो खेलेगा ही खेलेगा। तो एक बॉलर मैं स्पेयर रख रहा हूँ यहाँ पे, हम किसी को भी ले सकते हैं, ठीक है। अब बात की जाएगी इंग्लैंड की बैटिंग की, तो रॉय, रॉय क्या कर रहे हैं एक बार देखा जाए ज़रा। ठीक ठाक प्रदर्शन आ रहा है दोस्तों, लिया जा सकता है बंदा, तो रॉय को भी टीम में रखा जाएगा। उसके बाद वन डाउन पे इनके कौन आ रहे हैं? मलन आ रहे हैं, मलन तो कुछ नहीं कर रहे। टू डाउन पे कौन आ रहा है? बेस्टो आ रहे हैं, बेस्टो भी कुछ नहीं कर रहे। तो इंग्लैंड का सातवां प्लेयर अगर हमें लेना है तो वो कौन हो सकता है, ये हमें पता होना चाहिए। हम्म, जी नहीं दोस्तों, वो सातवां प्लेयर एटलीस्ट बैटिंग में तो नहीं है, तो अगर आप लेना चाहो तो you should go with Livingstone, ठीक है, और कोई कुछ नहीं कर पा रहा। नो डाउट पिछले मैच में इनके मॉर्गन चल गए थे, लेकिन हर बार उन, उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता, आप भी जानते हो मैं क्यों कह रहा हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए लिविंगस्टोन अगर बाहर कर दे तो देखा जाए SOUTH AFRICA की जिसकी पहले बैटिंग आई है उसका फिर क्या रहेगा दोस्तों। SOUTH AFRICA बैटिंग कर रहा है, SOUTH AFRICA के इनफॉर्म प्लेयर्स कौन-कौन है, ये तो बहुत बेकार फॉर्म में चल रहे हैं अभी। रीज़ा, रीज़ा भी कुछ खास तो नहीं चल रहे। बावूमा, बावूमा फिर भी ठीक ठाक कर रहे हैं। डसन, अब डसन को पता नहीं क्या हुआ, इतनी तगड़ी फॉर्म में चल रहे थे, यहाँ पे आके इनकी भी, ये भी धराशायी हो गए। मिलर हालांकि ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहे हैं, नहीं नहीं ये यहाँ पर मैं गलत हूँ दोस्तों। माक्रम ये चलो थोड़ा बहुत तगड़ा चेक चल रहा है। पिटोरियस तो बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, पिटोरियस बढ़िया कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे देखा जाए तो अभी दो बैट्समैन तो हमें लेने हैं, तो वो दो बैट्समैन कौन हो सकते हैं?
ये भी सोचने वाली बात है। डसन, बाबूमा, रीज़ा को हम नहीं ले रहे, डसन और बाबूमा के साथ जा रहे, क्योंकि दो हमें लेने पड़ेंगे दोस्तों, कोई दिक्कत वाली अब कहते हैं ना कि चांस ही नहीं है। अब नॉर्किया नॉर्किया बढ़िया कर रहे हैं, लेकिन क्रेडिट की दिक्कत है दोस्तों। रबाडा बढ़िया कर रहे हैं, लेकिन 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 क्रेडिट की दिक्कत है दोस्तों। तो उस क्रेडिट की दिक्कत तो दूर करने के लिए हम डसन को बाहर कर रहे हैं और रीज़ा को ले रहे हैं, और यहाँ पे फिर नॉर्किया को टीम में रख रहे हैं because वो तगड़ी फॉर्म में है। पिटोरियस आ गए हमारे पास, नॉर्किया आ गए, दो बॉलर इस टीम के हमारे पास आ चुके हैं। अब यहाँ पे अगर आप लोग चाहो तो वोक्स को बाहर करके आप रबाडा को ले सकते हो, लेकिन आप शामसी को भी ले सकते हो दोस्तों। शामसी बहुत तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं, नंबर वन टी ट्वेंटी स्पिनर है दोस्तों, सबसे बढ़िया बॉलर है ये। तो आप इन्हें बाहर रख रहे हैं, क्यों? हमें इनसे बेटर प्लेयर मिल रहे हैं तो हम बाहर कर रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आप चाहो तो शामसी को टीम में रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सारा प्लेयर हम नहीं ले सकते, जाहिर सी बात है, है ना। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन, ये एक आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल डिसीज़न हो सकता है, लेकिन इस विकेट पे आदिल रशीद कैप्टन बनाए जा सकते हैं और vice captain Nortje vice captain बनाए जा सकते हैं, जो तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं। अब मान लीजिए दूसरी तरफ SOUTH AFRICA बॉलिंग कर रहा है पहले, तो टीम क्या बनेगी? तो स्विंग का कोई ज़्यादा रोल नहीं, स्पिन वोक्स बाहर जाके शामसी आ जाएंगे टीम में, एक तो ये चेंज रहेगा आपका, है ना। दूसरा चेंज बटलर, बाकी तो दोस्तों लगभग सेम है। रबाडा को मूड था लेने का, लेकिन अब सारे हम नहीं ले सकते क्योंकि ENGLAND की बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। तो सी वी सी शामसी कैप्टन बनाए जा सकते हैं, वी सी फिर आपके रहेंगे, आदिल आपके वी सी रह सकते हैं, एक आधी विकेट तो ये भी लेंगे। सेफ है दोस्तों, इस ग्राउंड पे बॉलर्स को सी वी सी बनाना बिल्कुल सेफ है। तो चलिए दोस्तों, टीम सेफ है। तो वीडियो कैसी लगी लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।